हरियाणा के हिसार जिले के हांसी में मंडी सैनियान में एक शादी समारोह के दौरान जमकर बवाल हुआ। शादी में किसी बात को लेकर लड़की पक्ष और लड़के पक्ष के लोग आपस में भिड़ गए। झगड़े के दौरान दोनों पक्षों के लोगों को चोटें आई है। हिसार के ऋषि नगर से हांसी मंडी सैनियान में बारात आई थी। दरअसल लड़की पक्ष के लोगों ने लड़के के परिवार वालों पर दहेज मांगने का आरोप लगाया है। लड़की के परिजनों ने कहा है कि लड़के वालों ने फेरे से पहले उनसे गाड़ी और पाँच लाख नगद देने की मांग की। लड़की वालों ने कहा पैसे ना देने पर उनसे झगड़ा करने लगे। शादी समारोह पर लड़का पक्ष के लोगों ने तोड़फोड़ भी की और उनके साथ मारपीट की। शबन नाम की लड़की से शादी करने के लिए बारात यहां पहुंची थी। शबन ने बताया कि कुछ बाराती शराब पीकर आए थे। दहेज में कार और पाँच लाख रुपए की डिमांड की गई थी। इस दौरान बारातियों ने उनके रिश्तेदारों और भाईपों से मारपीट की है। पुलिस के पास केस दर्ज करवाया गया है। लड़के के पिता मनीराम का बताया कि नाचने की वजह से बारात गेट पर पहुंचने में कुछ देर हो गई। इसी बात को लेकर लेकर उनकी कहासुनी हुई थी। तभी लड़की पक्ष के लोगों ने पुठी मंगल गांव से से कुछ लोगों को बुला लिया और उन पर हमला कर दिया। हमले में उनके पक्ष के कई लोगों को चोट आई है, जिनका इलाज हिसार के सामान्य अस्पताल में चल रहा है। वहीं हांसी थाना प्रभारी कृष्ण कुमार ने बताया कि रात को उनको सूचना मिली थी कि लड़के के परिवार उनसे दहेज की मांग कर रहे हैं। डॉट दहेज ना देने की वजह से बारात को वापस ले गए हैं और उनके साथ मारपीट भी करके गए हैं। सूचना के आधार पर पुलिस टीम रात को मौके पर पहुंची। उन्होंने बताया कि अभी तक पुलिस को कोई भी लिखित शिकायत नहीं दी गई है। शिकायत मिलने के बाद पुलिस आगे की कार्रवाई करेगी।